Dhaakad flop हो गई। धाकड़ ने बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर फिल्मों के रिकॉर्ड तोड़ दिए, लेकिन धाकड़ कंगना का घमंड नहीं तोड़ पाई। धाकड़ के डिजास्टर होने के बावजूद kangana ranaut ने गिनाई अपनी उपलब्धियां और बताया कि वो बॉलीवुड इंडस्ट्री की कितनी बड़ी क्वीन है। kangana ranaut की हाल ही में release film Dhaakad super flop हुई, डिजास्ट्रस film बनी। इस film ने मुश्किल से 4 करोड़ रुपए कमाए। इसी बीच कंगना के लिए इंडस्ट्री में एक यही बात चल रही है कि अब कंगना जो है सिर्फ मुद्दों की वजह से चर्चा में रहती है, वरना उनका फिल्मी करियर जो है वो बचा नहीं, वो ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। लेकिन कंगना जो है वो हार नहीं मानती। इंडस्ट्री ने उन्हें अपने करियर के एक-एक लेवल पर रिजेक्ट किया, लेकिन कंगना ने वापस बाउंस बैक किया है, क्योंकि यही कंगना का, क्योंकि यही कंगना की असली पहचान है कि वो किसी के आगे झुकती नहीं है और वो आज बॉलीवुड इंडस्ट्री में है तो अपने दम पर है। kangana ranaut ने अपने सोशल मीडिया हैंडल से एक पोस्ट शेयर की जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे बहुत सी क्यूरेटेड नकारात्मकता दिखाई दे रही है। कंगना ने बताया कि 2019 में मैंने मणिकर्णिका film दी जिसने 160 करोड़ रुपए कमाए। इसके बाद कंगना ने बताया कि 2020 जब कोविड था, 2021 जब दुनिया पूरी बंद थी, तब मैंने मेरे करियर की बिगेस्ट हिट film दी थलाइवी, जो ओटीटी पर आई और ह्यूज सक्सेसफुल film रही। कंगना आगे कहती है कि मुझे बहुत ही क्यूरेटेड नेगेटिविटी दिखाई दे रही है, लेकिन 2022 ब्लॉकबस्टर लॉकअप होस्टिंग का वर्ष है और यह भी खत्म नहीं हुआ है। मुझे इससे बहुत उम्मीदें हैं। सुपरस्टार kangana ranaut भारत की बॉक्स ऑफिस क्वीन है। इस तरीके से kangana ranaut ने ऐलान कर दिया है कि बॉक्स ऑफिस की क्वीन तो वही है। आपको बता दें कि kangana ranaut इस वक्त एक्टिंग के साथ-साथ डायरेक्शन और प्रोडक्शन भी कर रही है और आने वाले समय में उनकी सीता और इंदिरा गांधी पर बेस्ड film इमरजेंसी भी आने वाली है।